असलालेकूम, Hello everyone, Welcome to my channel, आज मैं आपके साथ शेर कर रहे हूं मतन सीख कबाब की रेसिपी, तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं, तो ये मैंने मतन ले लिया था, मैंने 500-600 ग्राम मतन लिया है, तो इसको पहले अच्छे से वाश कर लिया था, और मैंने मतन का, तो इसको हमको मिक्सी में भी आप पीश सकते हो, तो मैंने ले लिया था, उसके बाद मैंने हरा धनिया लिया है, और एक मिडियम साइस की प्यास बारी कट करके ली थी, और हरी मिर्च ली है मैंने, पास्ते छे हरी मिर्च ली है, मैं लाल मिर्च का भी यूज़ करूंगी, इस इसेपि को मेरे चैनल पे नेए तो सबस्क्राइब जरूर कीज़ी आगए तो नमक ढाला मैं नमक अपने टेस्ट के छाह सब से डालिए घनिया बीज़्द यूज मैं ंसके बाद मैने इसमें आधा चमच के करीब दाला है कि अ अ Bennett लें जो सबसा कि रेसीपी पि पे अल्डी मेरे चैनल पे मैं एंडि स्क्रीन में लगा दूंगी आप चैक कले ना उसके बाद मैंने हल्दी पॉड़र दाला है तो हल्दी पॉड़र मैंने आदा चमच दाला था उसके बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट यानि अदरक लसुन पेस जाला है तो अध्रक लसुन पेस मैंने एक चमज भरके दाला था और उसके बाद हम मिक्सी में इसको पीश लेंगे मैंने ब्लैंडर की मदद देती है आप मिक्सी में भी इजीली पीश सकते हो बीना पानी के पीशना है और कीमा जो है थोड़ा चिकना लेना है अगर चिक कर लेना है तो देखिए कुछ इस तरीके से हो गया यह तो अच्छे से मिक्स करके फिर हम इसको स्टीक पे लगाएंगे तो मेरे पास सीख नहीं थी तो मैंने क्या किया जो बच्चों की पैंसिल आती है पैंसिल से बना लिया था कुछ इस तरीके से हाथ पे पानी लगा ले इसके ही बनाए थे आपको अगर थोड़े बड़े साइस ही है तो बड़े बना लेना और मैंने थोड़ा पतला रखा था क्योंकि अच्छे से क्रिस्पे से हो जाया अंदर तक पग जाये तो यह सब ऐसे ही मैं रेडी कर लूँगी और सब रेडी करके फिर मैं आपको बतात पानी लगाना है हाथ पे और प्रेस करना है तो यह बन जाएगा बहुत इजी तो ऐसे पूरे बना लेंगे और इसको फिर शेलो फ्राइ करेंगे हम अगर मेरी तरह आपके पास भी सीख नहीं है तो ऐसे यह आप भी पैंसिल से बना सकते हो तो बहुत इजी बन जाते है किजेगा बस इतना याद रखे जो कीमा हम पीस रहा है थोड़ा सा चिकना रहना चाहिए यह देखिए बन के रेडी हो गया है तो अब मैं इसको शेलो फ्राइ करूंगी तो थोड़ा सा ही तेल दाला था मैंने जादा तेल का यूज नहीं किया था और जो सीग हमने तयार कि अब आपके थे वह एकए करके इसमें दाल देंगे हलका सा तेल गरम हो जाए उसके बाद ही दालना है तो मैंने दाल दिये थे यह देखिए और इसको थोड़ी पास से पास से 6 मिट के बाद पलटना है तुरंती मत पलटना इसको यह अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक इसको फ्राइ करना है ताकि अंदर से भी अच्छे से फ्राइ हो जाए और मैंने चनी का आटा या कुछ और यूज नहीं किया था ऐसे ही बनाए थे अगर आपको थोड़ा पतला लग रहा है तो आप चनी का आटा भी दाल देना थोड़ा सा तो यह देखिए स्लो फ्लेम पे ही बनाया था मैंने रेसीप यह लगे तो लाइक कीजिए गा जाधा जाधा शेयर कीजिएगा इस रेसीपी को मेरे चैनल पर ने है तो सबस्क्रीब जरूर कीजिएगा जो गंटी के बैल आइकन है इसको जरूर किजिएगा ताकि मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल सकें, तो ये एक साइट से हो गये थे, मैंने इसको पलट लिया है, दोनों साइट से अच्छे से मैं गोल्डन ब्राउन कर लूँगी इसको, और धक्के मत रखना ऐसे ही फ्राइ होने देना इसको, अच्छे से अंदर से पक जाएगे, तो कच्छे रहे तो ये देखे, पलट लिया है मैंने, थोड़ा हलका सा ब्राउन हो गया था, तो अच्छे से ब्राउन हो जाए, उसके बाद ही निकालना है, और ये क्च्छे कीमे के है, तो थोड़ा सा पानी इसका उड़ेगा, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इस प्रोसीजर में, तो तो ये देखिए, माशालला से बन गया है, रेडी हो गया है, तो मैं इसको निकाल लूँगी, आप इसको पाव के साथ या पराठे के साथ भी सर्फ कर सकते हो, तो जरू ट्राई कीजिएगा, और रसीप एच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, जादा जादा शेयर तो मैंने निकाल लिया है, देखिए, रेडी हो गया तो मैं निकाल लेती हूँ अभी और ग्रीन चटनी और हरी चटनी और प्यास के साथ मैंने इसको सर्फ किया था, तो आप पराठे के साथ खाईएगा, बहुत ही टेस्टी से लगते है खाने में, और गरम गरम खाना तो इसका मज़ा है कुछ और आता है खाने में, जरूर ट्राइ कीजेगा, मैं आपसे मिलती हूँ निव रेसीपी के साथ, तब तक के लिए, अल्ला हाफिस, ठैंक्स फॉर वाचिंग, कीप सपोर्टिंग,